आज मैं बनाँगी सूजी का ढोकला बनाने के लिए हमें चाहिए सूजी मैंने दो कप सूजी लिए दही एक कप दही मैंने थोड़ा सा खट्टा दही यूज़ कराया है एक चोटी चम्मच राई एक चोटी चम्मच सोड़ा मैंने यह खाने का सोड़ा यूज़ कराया जो हम रेगुलर किचिन में यूज़ करते हैं तीन हरी मिर्ज मैंने इनको बीच में से काट लिया है थोड़ा सा कटा धनिया आट से दस करी पत्ता और नमक स्वादा नुसार सबसे पहले हमें मिक्सिंग बाउल लेंगे और इसमें अपनी सूज़ डालेंगे सूज़ को अब चांद लें यूज़ करने से पहले दही डालेंगे अब इसमें एक कमच के करीब आईल डालूँगी और अब हम इन सब चीजों को अच्छे से मिक्स करेंगे मैंने दही को सूजी के साथ अच्छे से मिला लिया है अब मैं इस पर पानी डालूँगी और इसे मिक्स करूँगी पानी के साथ मैंने इसको अच्छे से मिला लिया है इसकी consistency मैं यही रखूंगी अब मैं इसमे नमक डाल दूँगी नमक आपने टेस्ट के सबसे डालो और नमक को इसमे अच्छे से मिला देंगे नमक इसमे अच्छे से मिल चुका है अब मैं अपने इस बैटर को 15-20 मिनिट रेस्ट करने के लिए छोड़ दूँगी 20 मिनिट हो चुकी है आप देख सकते हैं सुची भी फूल कर थोड़ी सी काड़ी हो गई है मैं इसमें थोड़ा सा पानी मिलाँगी लेकिन उससे पहले मैं इसके लिए steamer तयार कर लेती हूँ मैं अपने ढोकलों को इस पतीले में steam करूँगी ढोकला मेकर चाते हैं वो नई यूज़ किया है क्योंकि पतीला हर किसी के घर में available होता है तो मैं ये ढोकला पतीले में steam करके बताऊँगी कि आप बिना किसी भी ढोकला मेकर के भी ढोकला बना सकते हैं घर में भी बहुत एजीली और बहुत ज़्यादा soft and spongy तो मैंने ये पतिला यूज़ किया है मैंने इसमें एक गलास पानी डाला हुआ है जो 200-300 ml के करीब होगा और मैंने ये stand इसमें लगा दिया है अगर आपके पास ऐसा stand ना हो तो आप कोई भी कटोरी बड़ी सी कटोरी इसमें रख सकते हैं उसे आप उल्टा करकर यूज़ करें अगर आप चाहें तो इसकी जगे कोई भी गहरी कडाई भी यूज़ कर सकते हैं लेकिन आप ये याद रखें कि कडाई थोड़ी सी गहरी होनी चाहिए अगर आपके पास ऐसा कोई भी बड़तन नहीं है तो आप पतिला यूज़ कर सकते हैं अब मैं ऐसे उबल लें दूँगी आप एक प्लेट लें मैंने ये स्टील की प्लेट यूज़ करी है जो बिल्कुर इसके साइस की हो आप उसे ढखकार इसे गरम होने दे पानी को पानी में बॉइल आने दे बनाएंगे जब तो आप अपनी बैटर को कम्प्लीट करेंगे और अपना जो भी बड़तन हम इसमें अपना ढोकला डालेंगे उसको ग्रीस करेंगे ये टिन यूज़ कर रही हूं ढोकला को स्टीम करने के लिए मैं इसमें जोकला बनाऊंगे आप कोई भी थाली यूज़ कर सकते हैं लेकैन अगर आप थाली यूज़ कर रहे हैं तो यह याद रखें कि उस थाली के भी यूज़ कोर्नर्न औरे objects हो 오른 threwly का. अपने क्रेंके देहरके द Will Tel은 होने चाहिए फिलाऊंगी, जिससे की हमारा ढोकला चिपके का नहीं ये इसमें मैंने चालो तरफ लगा दिया है हम मैं इसे साइड में दखूंगी और अपने बैटर को तयार करूंगी मैंने कहता ही थोड़ा सा गाड़ा है तो मैं इसमें थोड़ा सा पाई डालूँगी ज्यादा नहीं एक दो चम्मच के करीब और इसे मिक्स करूंगी मैंने इसको मिक्स कर लिया है इसकी कंसिस्टेंसिया बिल्कुल सही है अब मैं अपने इसमें सोडा डालूँगी जो मैंने खाने का सोडा यूज़ किया था आप चाहें तो इनो भी यूज़ कर सकते हैं लेकिन कभी-कभी अमारे गर में इनो नहीं होता है तो उसके लिए आप ये खाने का सोडा यूज़ करें क्योंकि ये वारे गर में प्रमोस्ट एविलेविल रहता है अब इसे तुरंत अच्छे से Mix करें आप देख सकते हैं इसमें बबल्स आने लगे हैं मुझे नहीं पता कैमरे में ये किलियर दिख रहा है या नहीं लेकिन इसमें बहुत सारे बबल्स आगे हैं अब आप इसे तुरन अपनी उस टिन में ट्रांसफर करते हैं आप जिस भी बर्तन में डोगला बना रहे हैं यह प्रोसेस हमें बहुत जल्दी करना होता है मैंने अपना बैटर टिन में ट्रांसफर कर दिया है अब इसे आप टैप कर दें एक दो बार जिससे कि इसमें जितने भी एर बॉबल्स होंगे वो निकल जाएंगे अब हम इसे अपने स्टीमर में रखेंगे हमारे पानी में बॉइल आने लगा है मतलब हमारा स्टीमर एक दम रेडी है हम आप स्टीन को इसमें रख दूँगी मैंने टिन उसमें रख दिया और मैं प्लेट को बापच से ढख दूँगी और गैस का फ्लेम मीडियम कर दूँगी अब मैं ऐसे medium flame पे 20-25 मिनट पकने दूँगी, आप इसे बीच में ना खोलें, अगर चाहें तो 20 मिनट के बाद आप इसे check कर सकते हैं, लेकिन 15-20 मिनट से बहले आप इसे बिल्कुल भी ना खोलें, gas का flame medium में रने दें और इसे पकने दें, ढोकला मेरा पक चुका है, मैंने gas इसका flame बंद कर दिया है, मैं आपको check करके दिखाती हूँ, check करने के लिए आप एक knife लें, और इसे swim आप देख सकते हैं, मेरा knife एकदम साफ निकल के आया है, इसका मतलब है कि डोकला पक चुका है, आप भी उसे एक बार knife से check कर लें, अगर आपका डोकला नहीं पका हो, तो आप इसे थोड़ी दिर और पका सकते हैं, अब मैं इसे ठंडा होने के लिए छोड़ दूँगी, और ठंडा होने के बाद इसे निकालूँगी, हमारा डोकला ठंडा हो चुका है, आप देख सकते हैं, इसकी corners इसने छोड़ दी है, ठंडा होने के बाद इसे corners को छोड़ दे कॉर्णर छुडाने के बाद आप एक पिलेट लें और इसके उपर रखें ऐसे टैप करें टैप करने से यह जल्दी निकल आता है मैंने डोकली को पिलेट में निकाल लिया है आप देख सकते हैं यह कितना स्पॉंजी बनाया है मैं आपको इससे दबा के देखाती हूँ देखिए यह कितना स्पॉंजी बनाया है अब मैं इसके लिए तड़का तैयार करती हूँ तड़के के लिए हम पहले मैंने गेस पर कड़ाई रखती है आप चाहे तो तड़का पैन भी उसकर सकते हैं हम मैं इसमें तेल डालूँगी मैं इसमें दो बड़े चमज तेल डालाए तेल कु गरम होने देगे के तेल गरम हो चकाहे मैं इसमें इसमें अपनी राइड डालूँगी राइडी के पकने के बाद आप गैस का फ्रेम मीडियम कर दें और इसमें आजिंप करीफदा लालेज क्वाल कुछ के बाल अम बनक्न कर देंगे पार मेरच वगरीपता लगे नहीं कि मेरच्व वगरी पता नहीं कर दा दिया है मैंने का फ्रेम बनक्न क्र दिया अब छम्माश्चन का तद ah में कि चालो तरफ मेला दहाई हो मैं इस पर थोड़ा सा धनिया पत्ता भी डालूंगी हमारा सूजी का डोकले तैयार है आप देख सकते हैं आप इनके पीसिस भी काट सकते हैं चाहें तो आपको इनके पीसिस काटने के लिए बसको ऐसे करना है इसे पीच में से भी काटते हैं आपके इसके पीसिस काटके ऐसे मैंने जैसे काटे हैं आप सर्फ कर सकते हैं सूजी का ढोकला खाने में बहुत अच्छा लगता है यह बहुत टेस्टी होता है तो आप मेरी सूजी की ढोकले की रस्पी को एक बार जरूर ट्राई करें और अगर आपको अच्छी लगे तो मेरी वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें